विल्कम फ्रेंड्स पहचाना अपने ये कौन सी जगह है ये है कोटा हरा भड़ा कोटा कोटा का नाम आते ही हमें पहले है राजस्थान और रेगिस्थान और उट का अशिन हमारे नजर के सामने आ जाता है लेकिन कोटा आकर ऐसा नहीं लगता है कोटा विल और अगिनाइज सीटी है और नीट अन क्लीन और ग्रीन सीटी है कोटा ये देखे चारों तरफ हड़ियाली भरी होई है यहां के लोगों के अथक परिस्रम से हड़ियाली संभू हो पाई है कोटा पहले कोटा स्टोन के नाख के लिए जाना जाता था लेकिन अब य अधिनेवी कोटा को दूसरी कासी कहा है सिचा की नगरी कहा है यहां पर हावर शक्त लाखों बचे इंजीनियर और डॉक्टर बनने का सपना लेकर आते हैं और मैं इसी पर यह वीडियो बनाने जा रही है कि मैंने यहां के ओस्टल और रूम रेंट के बारे में थोरी शी इ बताती हूँ यहां के गल्स और वाइज दोने के लिए अलग-अलग होस्टल की वेवस्था हैं होस्टल में सिंगल और डवल दोनों तरह के रूम हैं और होस्टल में में स, लॉंडरी, एसी, कूलर, लॉकर, अल्मीरा, बेड, सब तरह की सुईधाये हैं और फैसलेटिज है फैसलेटिज की हिसाब से उसका रेंट भी है जो कि करीब 11-15-16, करीब 20,000 या उससे जादे तक भी आता हैं अगर आप सेरिंग में भी रूम लेते हैं कि रस्ते पे हमसे, खूल करकी कोई खूल हो ना कितनी शक्ती हमेरे नावा, हन का विश्वास पंदोर खोना हम चले परस्ते पे हमसे, खूल कर लेते हैं आप से एरिंग में भी रूम लेते हैं, तो कम से कम इगारा 12-15,000 तक एक परशन को देना होता है और एसी का भी भी अलग से आता है यहां पर पीजी रूम की भी व्यवस्ता जिसमें ओनर खाने पीने के साथ लॉन्री की भी व्यवस्ता करते हैं पीजी का रेंट भी करीब 7-8,000 से लेकर 10,000 तक आता है यहां पर होस्टल के अलावा रूम रेंट भी असानी से मिल जाते हैं और खुजने में दिकत नहीं होती रूम का रेंट कोचिंग के डिस्टेंस के आधार पर होता है नजदीक है तो अधिक और दू है तो कम से कम 500 मीटर की दूजी तक एक रूम का किराया 12-13-14,000 के पीछ में आता है और अगर बालकोनी है तो 15-16,000 तक और दू रूम का है तो और खुली फॉर्निष्ट है तो 20-25-26,000 तक आता है और विजली का भी लालक से जो करीब 10 रूपिय यूनिट है कोचिंग से जितने दू रूम लेंगे रूम रेंट कम होता जाएगा अगर आपके पास स्कूटी है, साइकिल है तो दू रूम लेने में दिकत नहीं है यहाँ पर सेकंड हैर स्कूटी साइकिल असाने से मिल जाती है यहां पर बरे बरे अपार्टमेंट है बने हुए है जो कि फुली फॉर्निष्ट है अस्टूरियम है जिसमें बेड एसी अजमीरा गैस चुला सिलेंडर लिफ्ट की भी वेवस्था है हमें सिर्फ बरतन ले जाना होता है है बहुत सारे हुस्टन में स्टूरियन के साथ मदर भी रासकती है लेकिन बच्चे एलाव नहीं करते है बहुत से प्रैवेट घरों में भी बच्चे एलाव नहीं है है और हां एक competitors बात यहांपी नौन्वेज एलाव नहीं है यहां पे बहुत सारे अपार्टमेंट बने हुए है और बहुत सारे रूम भी हैं, जिस तरह रूम में स्विधाय मिलती हैं, उसी तरह से उनका रूम रेंट कम या ज्यादा हो जाता है, ये सी एकुलर की हिसाब से भी बहुत जगह रूम का रेंट है, और फैमिली मेंबर के हिसाब से भी और बहुत जगह फैमिली मेंबर में जानकारी आपको बहुत आपके लिए काफी हालफमुल्स आजशार विखीत होई होगी जय से अअ आपको इसीतर समय फिकार आपके लिए जी धीन govern है कर दोघ है मेरा एक ब्लोच और वह यहां पर इंभरमेंट रूम रेंट यह सब के बारे मंन में लागों सवाल होते होंगे ये मेरा ये वीडियो देखे आपकी थोड़ी सी परसानी कम होई होगी आई होफ आपको ये मेरा ये बोहत पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक और सुस्क्राइब कर देना और थैंक्स पूर वाचिंग मैं चैनल अगर लाचिंग मैं यूर वाचिंग मैं खरा बाराव टार देना मैं तो पुर्ण अगर भाचिंग मैं यूरा वाचिंग मैं तो जरें जातनी हिस्वाचिंग तो उड़िह तो शाल बन्हों मर्स पार शुष्ट काच्छ बन्हों एक जाम एक पारीक करें।